हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। तो मैंने पहले भी किसी वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ में शेयर किया था कि जैसी लड़ाई आप लोग लड़ रहे हो, जैसा स्ट्रगल आप लोग कर रहे हो अपनी ज़िंदगी के अंदर, वैसा या उससे भी कहीं ज़्यादा बड़ा स्ट्रगल मैं अपनी लाइफ के अंदर कर रहा हूँ। तो इस स्ट्रगल के दौरान कोई भी पावरफुल चीज़ जो मुझे रियलाइज होती है उसको मैं आप लोगों के साथ में शेयर करता हूँ। आपको भले ही लगता होगा कि ये वीडियोस मोटिवेशनल वीडियोस हैं, बट ये मोटिवेशनल वीडियोस नहीं है, ये मेरे रियलाइजेशन वाले वीडियोस हैं। Something which I have realized for myself and something which I think might be beneficial for you if you will apply this particular thing in your life. So एक ऐसा ही रियलाइजेशन वाला एक और छोटा सा वीडियो आप लोगों के सामने मैं लेके आ रहा हूं। इस वीडियो के अंदर मैं एक Powerful scene के बारे में बात करूंगा जो कि मैंने बहुत पहले एक मूवी के अंदर देखा था। इस मूवी का नाम है ट्रॉय। इसमें एक कैरेक्टर है अखिलेस। इस कैरेक्टर को बहुत ही पावरफुल वॉरियर, एक ऐसा योद्धा जिसको आज तक कोई हरा नहीं पाया, इसके तौर पर डिपिक्ट किया गया है। एक और कैरेक्टर है काफी पावरफुल है, वो है हेक्टर। अब हेक्टर से क्या होता है, गलती से अखिलेस का जो छोटा भाई है उसकी डेथ हो जाती है, उसका मर्डर हो जाता है। मतलब वो युद्ध के अंदर अखिलेस मान के उसके छोटे भाई को मार देता है। लेकिन जैसे उसको पता चलता है कि यार मैंने तो बहुत बड़ी गलती कर दी, मैंने तो अखिलेस को समझ के उसके छोटे भाई को युद्ध के अंदर मार दिया, तभी उसके दिल के अंदर एक बहुत ही गहरी एंजाइटी क्रिएट होती है और वो बेसिकली कहीं ना कहीं अपने बहुत ही गहराई के अंदर ये मान चुका होता है कि यार अब अखिलेस जो है वो मुझे नहीं छोड़ने वाला। और उसके बारे में तमाम बातें तो उसने सुनी रखी है कि यार वो तो बहुत पावरफुल है, उसको कोई हरा नहीं पाया, ये है वो है। तो जब दो दिन बाद में उन दोनों की लड़ाई होने वाली होती है, हेक्टर की और अखिलेस की, तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि जो हेक्टर है वो उस लड़ाई के अंदर हारा। लेकिन इस मूवी के अंदर, और मूवी बनाने वालों की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि वो इमोशंस को बहुत पावरफुली आप लोगों के सामने लेके आते हैं। बहुत अच्छे से ये बताया गया है कि जो हारने वाला शख्स होता है ना, वो उस दिन नहीं हारता जिस दिन लड़ाई हुई है। लड़ाई के दिन कोई नहीं हारता बेटा, लड़ाई से बहुत पहले हार चुका होता है हारने वाला इंसान। जैसे इस पर्टिकुलर सीन के अंदर आप हेक्टर को अगर नोटिस करोगे तो वो लड़ने से बहुत पहले अपनी हार स्वीकार कर चुका होता है। उसको पता होता है कि अखिलेस से वो नहीं जीत पाएगा और अखिलेस उसे मार डालेगा। तो उसके शब्द भी ऐसे ही होते हैं। वो लड़ने से पहले अखिलेस से बोलता है कि हमारे बीच में ये पैक्ट होना चाहिए कि कोई भी बंदा अगर दूसरे बंदे को मार देगा तो उसे परफेक्ट फ्यूनरल राइट्स मिलने चाहिए। मतलब कम से कम उसकी जो अंत्येष्टि है, उसका जो अंतिम संस्कार है, वो पूरे सम्मानजनक तरीके से होना चाहिए। बहुत Powerful scene है। तो इस सीन की लिंक मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, आप जरूर देखना इस सीन को। खैर, अब इससे मुझे क्या रियलाइज हुआ? तो मैंने रियलाइज किया कि यार ये तो बहुत पावरफुल बात है। वाकई जो हारने वाला इंसान है वो उस दिन नहीं हारता जिस दिन उसकी लड़ाई हुई है, वो बहुत पहले हार मान चुका होता है। अगर मैं अपने स्टूडेंट्स की बात करूं तो बहुत सारे बच्चे जो अभी इस समय मुझसे ये पूछ रहे हैं कि सर हमें कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स बता दो जिनको पढ़ के हमारे NEET के अंदर मार्क्स आ जाएंगे, सर या हमें मिनिमम क्वेश्चंस बता दो हर चैप्टर के ऊपर कितने करें ताकि हमारे NEET के अंदर अच्छा स्कोर आ जाए। ये जो पर्टिकुलर लैंग्वेज है ना, ये हारने वालों की लैंग्वेज है। तुम खुद अपनी लैंग्वेज, अपने शब्दों को सुनो, अपनी थॉट्स को सुनो। अगर वो इस तरीके की बातें करने लगी है ना, तो कहीं ना कहीं तुम हेक्टर वाली पोजीशन में हो, तुम ऑलरेडी NEET से हार मान चुके हो। अब ये बहुत खतरनाक सिचुएशन है, क्योंकि ये जो हार का बीज है ना, ये कहीं ना कहीं डल चुका है। और हर दिन जब आप डरते हो NEET के एग्जाम को लेके, जब आप हर दिन वेस्ट कर देते हो और रात को आपको लगता है कि यार आज के दिन भी कोई मेहनत नहीं करी, कोई भी प्रोग्रेस नहीं करी, तो बेसिकली आप इस बीज को खाद और पानी डाल रहे हो, इसको पेड़ और बहुत बड़ा वृक्ष बनने के अंदर आप मदद कर रहे हो। तो अब सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ये पता करना है कि क्या आपने भी ये बीज डाल दिया है अपनी जिंदगी के अंदर। और अगर आपने बीज डाल दिया है, अगर मेरे वीडियो को देखने के बाद में आपको रियलाइज हुआ है कि हाँ यार सर तो बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, मैं तो ऑलरेडी NEET से कहीं ना कहीं अपने दिल के अंदर हार मान चुका हूं, मेरे दिल के अंदर हार का बीज जो है वो डल चुका है, तो अब आपको क्या करना चाहिए? आपको फिलहाल कम से कम इस बीज को खाद और पानी डालना बंद कर देना चाहिए। यानी कि पूरा का पूरा फोकस जो है ना, वो अपने एक्चुअल एक्शन पर लेकर आना है। Something which you are actually doing, you are not thinking about it. Like you are not thinking about finishing a chapter in a day, you are actually trying to finish a chapter in a day. असली में तुम किताब कॉपी लेके बैठ गए, तुमने वीडियो लेक्चर चला लिया और तुम उस वीडियो लेक्चर को या उस पर्टिकुलर चैप्टर को खत्म करने की कोशिश कर रहे हो। That's where your struggle brings motivation from it. तो ये चीज आप लोगों को करनी है। तो ये चीज आपको कैसी लगी, मतलब मेरा ये रियलाइजेशन आपको कैसा लगा, इसके बारे में मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताना। अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो आप सोचो कि आपके जैसे कितने सारे बच्चे हैं जिनको ऐसे वीडियोस की या ऐसे रियलाइजेशंस की ज़रूरत हो सकती है। तो if you find it helpful for you, then it might be helpful for many other students, many other aspirants. तो आप लोगों को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ में शेयर करना है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जहां पर आपको कुछ इसी तरीके का कंटेंट और आपकी NEET की प्रिपरेशन के अंदर, आपकी जेई की प्रिपरेशन के अंदर या इन जनरल आप फिजिक्स के अंदर इंटरेस्टेड हो तो आपको अगर सीखना है फिजिक्स के बारे में तो इस तरीके का कंटेंट आपको मिलता रहता है। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय।